सो Cardano यानी कि ada coin ने सितंबर 2021 को अपना ऑल टाइम हाई हिट किया 3.1 डॉलर पर, और हमारी एंट्री ada coin के अंदर बहुत पहले से थी और हमने एक ह्यूज प्रॉफिट उस टाइम पर ada coin से यहाँ पर गेन किया। एक मेजर डेवलपमेंट यहाँ पर आने वाला है Cardano प्रोजेक्ट के अंदर जून मंथ के अंदर। एंड प्रीवियसली देखा गया है कि जब भी यहाँ पर कोई डेवलपमेंट आता है Cardano प्रोजेक्ट के अंदर, उसका इम्पैक्ट ada coin के प्राइस के ऊपर देखने के लिए मिल सकता है। तो ये जो मेजर डेवलपमेंट यहाँ पर आ रहा है जून मंथ के अंदर, क्या इसका भी इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिलेगा ada coin के प्राइस के ऊपर, और क्या ये इम्पैक्ट ada coin के प्राइस को वन डॉलर पर लेकर के जा सकता है? आज इसी के बारे में मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगी। वीडियो का एक भी पार्ट मिस आउट मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि मेरे वीडियो की कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों से मिस आउट ना हो। सो एडा इस टाइम पर 0.57 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इसकी जो मार्केट कैप है वो यहाँ पर है 19 बिलियन डॉलर की। Total number of ADA token जो है वो है 45 बिलियन, जिसमें से 34 बिलियन टोकन इस टाइम पर सर्कुलेशन के अंदर है। कॉइन मार्केट कैप के ऊपर ada coin आपको सिक्स रैंक के ऊपर देखने के लिए मिल जाएगा। Cardano का एक बहुत ही लेंदी एंड इंटरेस्टिंग रोड मैप यहाँ पर है जिसमें फाइव फेजेस हैं। इस टाइम पर Cardano प्रोजेक्ट जो है वो फोर्थ फेज के अंदर चल रहा है, जिसका नाम है बासो, जिसके अंदर स्केलिंग जो है, नेटवर्क स्केलिंग, वो यहाँ पर ये लोग अचीव कर रहे हैं। Cardano को इथेरियम किलर भी यहाँ पर बोला जाता है एंड कई मामलों में Cardano जो है वो इथेरियम से यहाँ पर बेटर भी है। Cardano नेटवर्क ने लास्ट ईयर अपना एनएफटी जो है वो यहाँ पर इनेबल किया था एंड इस टाइम पर Cardano नेटवर्क के ऊपर मोर देन 5 मिलियन एनएफटी जो है वो यहाँ पर ऑलरेडी मिंट हो चुके हैं, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। मई मंथ के अंदर, लास्ट मंथ के अंदर एंड में यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज नोटिस की गई है जहाँ पर वेल्स ने बहुत ही ज़्यादा अमाउंट के अंदर ada coin जो है वो एक्यूमुलेट किए हैं। यहाँ पर आप इस चार्ट के अंदर देख सकते हैं कि एडा में 1085 ट्रांजैक्शन हुए हैं लास्ट फोर मंथ से। सिंस जनवरी से ये हाईएस्ट यहाँ पर देखा गया है कि इतने सारे ट्रांजैक्शन देखने के लिए मिले हैं और इन ट्रांजैक्शन की जो वर्थ है यहाँ पर वो वन लाख डॉलर से भी ज़्यादा की है। इसके अलावा एक और आर्टिकल है जो कि यहाँ पर ये बताता है कि Cardano वेल्स जिनके पास वन लाख से वन मिलियन कॉइन है वो उन्होंने अपनी जो होल्डिंग्स है वो मिड मई के अंदर यहाँ पर इंक्रीज की है और वो जो होल्डिंग्स है वो 7.26% से 17.34% तक जो है वो यहाँ पर इंक्रीज हुई है। एंड ये सारी एक्टिविटीज 17 मई से 1 जून के बीच में हुई है। दैट मीन्स कि ऑलमोस्ट 250% का इंक्रीमेंट इनकी होल्डिंग के अंदर यहाँ पर हुआ है। ऑल्सो Cardano वेल्स जो 10 मिलियन Cardano कॉइन से ज्यादा यहाँ पर होल्ड करती हैं उनकी होल्डिंग के अंदर भी इंक्रीमेंट जो है वो देखने के लिए मिला है। और ये एक्टिविटीज यहाँ पर ट्वेंटी सेवेंथ मई से फर्स्ट जून के बीच में ही हुई है। दैट मीन्स कि रिसेंट ये एक्टिविटी की गई है एंड उन्होंने ada coin को यहाँ पर एक्यूमुलेट किया है। तो आखिर क्यों उन्होंने ये एक्टिविटी की है, क्यों उन्होंने और ada कॉइन्स को यहाँ पर एक्यूमुलेट किया है, क्या प्राइस के अंदर स्पाइक आने वाला है? तो उसके लिए यहाँ पर मैं आप लोग को प्रीवियस जो डेवलपमेंट हुए हैं Cardano प्रोजेक्ट के अंदर उसका जो इम्पैक्ट आया है ada coin के प्राइस के ऊपर उसको एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। सो, जुलाई 2020 के अंदर Cardano नेटवर्क के ऊपर एक मेजर अपग्रेडेशन हुआ, सेले अपग्रेड इसका नाम है। एंड इस अपग्रेडेशन की वजह से ada coin के प्राइस के ऊपर 500% का स्पाइक जो है वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिला। देन यहाँ पर मार्च 2021 के अंदर एक मेजर स्पाइक आया जहां पर मेरी हार्ड फोर्क यहाँ पर प्लान था Cardano नेटवर्क के अंदर, जिसने इनेबल किया एनएफटीज को और 1100% का स्पाइक हमें देखने के लिए मिला। देन सितंबर 2021 के अंदर एलोंजो हार्ड फोर्क यहाँ पर आया एंड इसने एडा के प्राइस को 137% का इंक्रीमेंट जो है वो यहाँ पर दिया है। अब यहाँ पर एक और मेजर अपग्रेडेशन आ रहा है, मेजर इवेंट है, आप बोल सकते हैं डेवलपमेंट है यहाँ पर Cardano नेटवर्क के ऊपर एंड ये एक हार्ड फोर्क होने जा रहा है जिसका नाम है vasil hardfork. और ये जो हार्ड फोर्क है ये यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है Cardano नेटवर्क के लिए और ये इंट्रोड्यूस करेगा बेसिकली यहाँ पर scaling enhancement for decentralised application and pipelining. And ये जो नेम है यहाँ पर vasil hardfork, ये यहाँ पर लिया गया है लेट Cardano एम्बेसडर वेसिल डबाओ से। अब यहाँ पर ये जो हार्ड फोर्क आ रहा है इसकी वजह से जो Cardano कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और वो यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रही है कि इस हार्ड फोर्क से जो ada coin का प्राइस है वो वन डॉलर को रीच कर सकता है। क्या आपको भी लगता है कि ada coin का प्राइस वन डॉलर रीच कर सकता है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लेकिन अगर मैं अपनी ओपिनियन की यहाँ पर बात करूँ तो सिचुएशन को देखते हुए डेफिनेटली हमने पास्ट में देखा है, एक इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिला है इन सारे इवेंट्स का ada coin के प्राइस के ऊपर, तो एक इम्पैक्ट हमें इस बार भी यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है।
लेकिन अगर बात करें स्पेशली फॉर जून मंथ, क्या जून मंथ के अंदर वन डॉलर को रीच कर सकता है ada coin, तो इसकी पॉसिबिलिटी मुझे करंट सिचुएशन को देखते हुए, करंट मार्केट सिनेरियो को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा कम लगती है। बाकी ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, मैं आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रही हूँ। आप कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी खुद की स्टडी एंड रिसर्च ज़रूर करें। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें कि चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.